ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं और प्राइवेट कंपनी में काम करते करते वो आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं। जैसे कि मान लो डिप्लोमा करना चाहते हो, आईटीआई करी हुई है तो, या फिर आईटीआई ही करना चाहते हो, या फिर ट्वेल्थ करना चाहते हो, या फिर ग्रेजुएशन करना चाहते हो, ठीक है। वो लोग क्या करते हैं, वो लोग ये करते हैं, आपने देखा होगा, आपने भी शायद किया हो, किया हो तो कमेंट कर देना। वो क्या करते हैं, वो किसी यूनिवर्सिटी में बात करते हैं, किसी आदमी से बात करते हैं और वहाँ पर पता चलता है कि भाई इतने पैसे भर दो और आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। आपको ना तो पेपर देने की ज़रूरत है, ना ही आपको कॉलेज में आने की ज़रूरत है, आपको डायरेक्ट सर्टिफिकेट मिल जाएगा। और मैक्सिमम जो प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं और साथ-साथ कोई पढ़ाई करना चाहते हैं, मैक्सिमम लोग यही करते हैं। मैक्सिमम लोग आपने आसपास भी देखा होगा, आपका कोई दोस्त भी होगा जिसने ऐसा किया होगा, पैसे भर के कोई सर्टिफिकेट ले लिया होगा, ठीक है दोस्तों। तो उन सभी के लिए ही ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों हुआ क्या था, मेरा ही एक सब्सक्राइबर था, उसने मुझे व्हाट्सएप मैसेज करके बताया कि सर मैंने एक यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा का सर्टिफिकेट लिया, साठ हज़ार रुपये भरे उसने, उसके बाद उसको सर्टिफिकेट मिल गया। ना उसने पेपर दिया, ना कुछ नहीं दिया उसने, वो ड्यूटी करता रहा, पैसे भरता रहा और उसको सर्टिफिकेट मिल गया, ठीक है। उस सर्टिफिकेट को लेने के बाद भाई वो जब दूसरी कंपनी में गया इंटरव्यू देने डिप्लोमा बेस पर, तो वहाँ पर उसे पता चलता है कि ये सर्टिफिकेट नकली है, ये सर्टिफिकेट यूनिवर्सिटी का है ही नहीं, ये सर्टिफिकेट यूनिवर्सिटी ने वेरीफाई नहीं किया, समझ रहे हो। फिर क्या किया उसने, फिर वो वापस उसी बंदे के पास गया जिससे उसने सर्टिफिकेट लिया था, उसी कॉलेज गया वो, और कॉलेज वाले बोलते हैं कि भाई हाँ उस बंदे ने फ्रॉड किया था, जो बंदा यहाँ काम करता था उसने लोगों के साथ फ्रॉड किया है, उसने आ, मतलब कॉलेज की परमिशन ना लेते हुए लोगों से पैसा लिया और यूनिवर्सिटीज़ में मतलब जो डिग्री थी वो दे दी, ठीक है। तो आपका तो वहाँ पर कट गया। आप बोलोगे यार मैं मुझे मतलब नहीं है, मेरे को तो इसी यूनिवर्सिटी से डिग्री मिली थी, सर्टिफिकेट मिला था, आप ही कुछ करो, ठीक है। तो वो आपको बोलेंगे भाई आप खुद गलत हो, भाई आप कॉलेज आए नहीं, एक एक भी दिन कॉलेज नहीं आए, ना आपने पेपर दिया, कुछ नहीं करा आपने, ना कोई अपने अटेंडेंस में आपका नाम है, फिर आप किस तरीके से मतलब हम बोल सकते हो। तो एक तरह से आप भी फ्रॉडबाजी कर रहे हो, ठीक है। तो ये मैं बोलना चाहूँगा उन सभी लोगों को जो ऐसा करते हैं, जो मतलब पैसा दे के कोई भी सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं। तो देखिए पहली बात तो यह है कि इन सर्टिफिकेट से कुछ नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं होना। हाँ हालांकि इतना हो सकता है कि आप किसी छोटी मोटी कंपनी में वहाँ पर कुछ पैसा आपको एक्स्ट्रा मिल जाए, पर आप ये सोचो कि मैं ऐसा मतलब पैसा भर के इस सर्टिफिकेट से सरकारी जॉब में अप्लाई कर दूंगा या मेरी पोस्ट बढ़ जाएगी या फिर किसी बड़ी कंपनी में लग जाऊंगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। वहाँ पर ये सर्टिफिकेट काम ही नहीं करेंगे, ठीक है दोस्तों। छोटी मोटी कंपनी में काम कर जाएंगे जहाँ पर इनको वेरीफाई नहीं किया जाएगा, वहाँ पर ये काम कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए आपकी गलती भी नहीं है, ये जो गलती है ये पूरे सिस्टम की गलती है, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है किसी भी कंपनी में आप जैसे मान लो मैं हूँ, मैंने आईटीआई की हुई है, ठीक है, तो भाई मेरे को अगर पूरा काम आता है, मुझे अपना आईटीआई का पूरा काम आता है, ठीक है, मुझे काम करते करते पाँच साल हो गए कंपनी में, मेरी सैलरी है पंद्रह हज़ार रुपये। अब एक नया बंदा आता है वहाँ पर, उसने डिप्लोमा किया हुआ है, उसकी सैलरी लगा दी उन्होंने सोलह हज़ार रुपये, सत्रह हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये, क्योंकि उसने डिप्लोमा किया हुआ है। काम मुझे आता है क्योंकि मैं पाँच साल से काम कर रहा हूँ तो मुझे डेफिनेटली आता होगा। वो बंदा फ्रेशर आया, उसे तुम भाई इतनी सैलरी क्यों दे रहे हो? फिर बोलते हैं कि भैया उसने डिप्लोमा किया हुआ है। तो तभी तो ये बात वहाँ से निकल के आती है कि हाँ भाई सर्टिफिकेट की वैल्यू है, और तभी लोग ये करते हैं, और तभी इन सब का ही पूरा जो चक्कर है वो चल रहा है। जो फर्जीवाड़ा कर रहे हैं उनका भी काम चल रहा है इससे, और जो स्टूडेंट हैं जैसे कि मैं हूँ, मुझे डिप्लोमा सर्टिफिकेट चाहिए तो मेरा भी काम चल जा रहा है, कहीं ना कहीं निकल जा रहा है, मेरे भी कंपनी में हज़ार दो हज़ार रुपये बढ़ जा रहे हैं, ठीक है। पर दोस्तों ये बिल्कुल गलत है, और गलत इसलिए भी है क्योंकि अगर आप इसमें फंसोगे, इसमें फंसोगे तो आप मतलब आप खुद ही चोर हो एक तरह से। आपने खुद ही गलत तरीके से सर्टिफिकेट लिया, पहले तो बिना पेपर दिए सर्टिफिकेट ले लिया, तो आप कानून की नज़रों में आपको भी जेल जाना ही पड़ेगा। वो तो जाएंगे जाएंगे, प्लस में आपको भी जाना पड़ेगा। तो ऐसी आप गलती ना करें। अगर आपको कोई पढ़ाई करनी है तो पार्ट टाइम बेशक डिस्टेंस बेस पे कर लीजिए, पर डायरेक्ट पैसा दे के आप सर्टिफिकेट मत दीजिए, उसका कोई भी फ़ायदा आपकी लाइफ में नहीं होने वाला, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा अगर आप लेना चाहते हैं, आपने अगर ले लिया है और आप सोच रहे हो कि चलो सर्टिफिकेट तो ले लिया मैंने, अब क्या करें, देखिए सर्टिफिकेट ले लिया है तो आप ये काम कर सकते हो, आप अपने सर्टिफिकेट को वेरीफाई करवा सकते हो। आप यूनिवर्सिटी जाइए जहाँ से आपने सर्टिफिकेट लिया था, वहाँ पर जाकर आप चेक करवाइए, सर मेरा ये सर्टिफिकेट देखिए ये ओरिजिनल है कि नहीं है, इसको अपने डॉक्यूमेंट्स में चेक कीजिए, आपने वेरीफाई किया नहीं किया, इसकी आरटीआई करवाइए। मतलब आप इसको एक तरह से कानून रूप से इसको चेक करवाइए अपने सर्टिफिकेट को, ताकि बाद में कोई दिक्कत ना हो। ऐसा नहीं है कि आपने सर्टिफिकेट लेकर बैठ गए और इन फ्यूचर पाँच साल बाद छः साल बाद आपको पता चल रहा है कि भैया ये सर्टिफिकेट की वैल्यू नहीं है, तो बहुत देर हो जाएगी, फिर उसमें दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो अभी अभी के अभी आप ये काम कर सकते हो, अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करवा सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये छोटी सी वीडियो थी, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा कुछ बात है या कुछ कहना है तो प्लीज़ comment कर देना, और आप में से कोई ऐसा है जिसके साथ ऐसा हो रहा है या फिर हुआ है तो प्लीज़ comment करके ज़रूर बताना, और होता है तो प्लीज़ व्हाट्सएप कर देना, उसकी पूरी हेल्प की जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो को यहाँ ख़त्म करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, और नेक्स्ट वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you very much.